आज हम बात करने वाली हैं अगर आपको Google Play Store से कोई अप्लिकेशन अपडेट करने में पैंडिंग प्रॉब्लम आ रही है जैसा कि देख सकते हैं अगर कोई एप आप अपडेट कर रहे हैं अपने फोन में तो यहाँ पर आपको इस टाइप से शो होता है पैंडिंग तो यह जो एप्लिकेशन अपडेट करने में पैंडिंग प्रॉब्लम आ रही है इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें आईए जान लेते हैं तो यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए कैंसल पर पहले किलिक करिए उसके बाद Google Play Store से बहार आईए और अपने फोन में चैटिंग्स को ओपन करके नीचे आईए और नीचे आकर आपको मिलेगा Apps का Option, Apps Option पर किलिक करिए, Apps Option पर किलिक करके ऊपर आएगा App Manager या फिर App Management का Option इस पर आप किलिक करिए, किलिक करने के बाद आपके फोन के यहाँ पर सारे एप्लिकेशन आएंगे, उसके बाद नीचे स गूगल प्ले स्टोर तो गूगल प्ले स्टोर पर आप किलिक करिए, और गूगल प्ले स्टोर पर जैसे ही आप किलिक करेंगे आपको मिलेगा Force Stop इस पर आप किलिक करिए, नीचे Force Stop पर फिर से किलिक करिए, उसके बाद Storage या फिर Storage का Option आएगा, तो इस पर आप किलिक करिए किलिक करके आपको मिलेगा Clear Data Clear Data पर किलिक करिए उसके बाद OK का Option आएगा तो OK पर किलिक करिए यहाँ पर Back आईए उसके बाद Back आईए Data Usage पर किलिक करिए अगर आपका Disable Mobile Data, Disable Wi-Fi दोनों Option चालू है तो इन Options को बंद करिए उसके बाद आप Back आ सकते हैं और फिर से Back आईए यह सारी Settings करने के बाद आप अपने फोन में एक बार Flight Mode को On करिए Flight Mode को On करने के बाद Flight Mode को बंद करिए उसके बाद अपने फोन को आप Restart करिए यानि कि फोन को बंद करके चालू करिए और उसके बाद अपने फोन में फिर से प्ले स्टोर को ओपन करेंगे तो जैसे की हम एप्लिकेशन को अपडेट करके चैक करेंगे तो अपडेट पर किलिक करेंगे और जैसा की देख सकते हैं अब हमारी प्राब्लम ठीक हो चुकी है एप्लिकेशन अपडेट हो चुका है तो इस टाइप से अपनी प्रॉबलम को ठीक करें विडियो पसंद आई विडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें